तो हेलो गाइज वेलकम तो मैं चैनल इवल रॉक्स एनिमेशन आप सभी का स्वागत है हमाय यूट्यूब चैनल पर तो गाइज आज की वीडियो में हम सीखेंगे कैसे आप गोश्ट राइडर की तरह फेस में आग को क्रियेट कर सकते हो तो यहां पर हमने फ्री फायर का बन गाइज यहां पर हम सबसे पहले परने बनी CH एं-पोर्ट कर ले ले और इसमें मूव कर दे उपर की तरफ इसके head के बिल्कुल नीचे इस तरीके से आप सेट कर लें उसके बाद यहां पर सिफ प्लस ए प्रेस कर दें और यहां पर force field में चले जाएं force field में जाने के बाद आप टर्बूलेंस दिया हूए है इसमें चले जाएं और इसको हम move करके बिल्कुल इसके head के ऊपर ले आते हैं उसके बाद आप यहां पर physics properties में चले जाने के बाद यहां पर strength को आप 0.4 कर दें और noise amount दिया हुए noise amount को भी आप 0.4 कर दें फिर आप इसके face को select कर ले और यहां पर physics properties में fluid दिया हुए fluid में यहां पर flow texture properties में चले जाए texture property में यहां पर new मेंठ्लिक कर दें यहां पर 좌़ यहां पर he time dot ką करदें और इसको size को पॉंट 1 कर दे इसके पर नीछे में चले आप गलर में हम कंट्रास्ट को बढ़ा कर वाइब कर देने फिर तो यहां पर फिर से आप physics properties में चले जाने के बाद यहां पर texture दिया हुआ है texture में जो हमने texture को create किया था उसको आप select कर लें तो फिर आप यहां पर domain को select कर लें तो हम इसको play करके देख लेते हैं एक बर तो यहां पर आप लो domain को select कर लें और यहां पर physics property में चले जाएं तो जितना ज्यादा आप regulation में value को put करोगे तो उतना आपका जो fire है वो detail में देखने को मिलेगा आपको तो यहां पर 256 value put कर देते हैं बाकि आप लोग अपने accordingly सेट कर लें यहां पर नीचे adaptive domain दिया हुआ है तो इसमें आप टिक कर दें उसके बाद यहां पर आप नीचे चले जाएं नीचे यहां पर fire दिया हुआ fire को open कर ले वर्ट सिटी के value को आप point one कर दें और reaction speed को आप three कर दें और frame तो इसमें आप टिक कर दें उसके बाद यहां पर ऊपर चले जाएं स्क्रोल करके यहां पर back data दिया हुआ है तो यहां पर आप क्लिक कर दें थोड़ा से time लेगा तो data back करने के बाद हम यहां पर camera को add कर लेते हैं अगर आपको नहीं पता कि camera को कैसे add करते हैं multiple camera को कैसे add करत तो उसकी वीडियो में ने औरडी बनाई हुई है, आप लोग जा कर चेक कर लें, बाकी में नीचे डिस्किप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा, उसके बाद आप यहाँ पे रेंडर प्रॉप्टी में चले जाएं, रेंडर प्रॉप्टी में जाने के बाद यहाँ और फिर यहां पर आप एड़ कर लें attribute, attribute के यहां पर नीचे name में आप heat type कर दें, उसके बाद यहां पर आप add कर ले color ramp, उसके बाद आप यहां पर attribute के factor को आप color ramp के factor के साथ attach कर दें, और color ramp के color को आप principle के emission strength के साथ connect कर दें, principle के density को आप zero कर दें, उसके बाद यहां पर color ramp के black और इसको मूँव कर देक वाइड कर लेते हैं ज्यादा ब्लेक नहीं करेंगे उसके यहां पर एक और कलर में अट्रिपीट के पईट के पॉइंट को हम change कर लेते हैं orange color कर लेंगे और दूसरे लिए white color के point को हम change करके कर लेते हैं yellow बाकि आप लोग अपने accordingly set कर सकते हो इसको जैसा आपको चाहिए fire उस color का आप कर सकते हो तो यहाँ पर हम एक और node add कर लेंगे math node और इसको हम color और emission strength के center में हम attach कर देंगे और यहाँ पर add में आप siya face multiply कर दें और इसके बैक्ग्राउंड में सारा ब्लैक हो गया तो बैक्ग्राउंड ब्लैक में हमरे फायर के विजिविल्टी थोड़ी अच्छे से हो रही है उसके यहाद यहाद पर दो नोड और एड़ कर लें नौइस टेक्चर और कलरेंप तो यहाँ पर हम सिफ्ट प्लस डी प्रेस करके मुल देते हैं एट और डिटेल में कर देते हैं नाईं और डिश्टर्शन में कर देते हैं वन बाकी आप लोग अपने अकॉर्डिंग लिदेख ले जितना भी आपको डिटेल चाहिए स्केल चाहिए और मुल्टिप्लाई के वैल्यू को बढगर कर देते हैं 50 तो यहाँ पर कर लेते हैं glare node और इसको अटेच कर देते हैं यहां पर आप अपर ग्लेयर नोड के ऊपर Ctrl Shift mouse left button क्लिक कर दें तो यहां पर आपका विवर नोड एड़ हो जाएगा और ग्लेयर नोड में यहां पर आप स्टेक से 4 गलो कर दें और थ्रेस होल्ड को आप जीरो कर दें size को 9 कर दें तो अब हम यहां पर render करके देख लेते हैं तो यहां पर आप लोग screen पर check कर सकते हो कि हमारा fire जो बिल्कुल सही तरीके से create हो गया है तो अब हम यहां पर अपने clock tower को import कर लेंगे light को create कर लेंगे और environment को लगा देंगे तो अगर आपको नहीं पता है कि light sun कैसे add करते हैं तो उसकी वीडियो मैंने औरड़ी बनाये वह भी वीडियो आप लोग जाका चेक कर सकते हो तो आज की वीडियो हमारी यहीं तक थी तो मिलते हम नेक्स वीडियो में थैंक्यू पर वाचिंग इस वीडियो